दोस्तों, काफ़ी दिनों से आपकी शिकायत थी कि यार क्यू एन ए वीडियो नहीं आया है, तो लीजिए आपके सवाल जो है आज के वीडियो के अंदर हमने उठा लिए हैं। और अगर आप लोग कोई गाड़ी खरीदने वाले हैं जल्द ही और आप कंफ्यूज हैं कि गाड़ी कौन सी खरीदे यार इतने लाख के अंदर, तो घबराइए मत, नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर हमने एक लिंक छोड़ दिया है, 24 घंटे के अंदर अंदर आपकी सिचुएशन को जज करते हुए हम आपको गाड़ी बताएंगे, ठीक है। और वो गाड़ी आपकी नई भी हो सकती है, वो आपकी गाड़ी यूज्ड भी हो सकती है, ठीक है। और समझदार लोगों का ऐसा मानना है कि कोई बड़ी इन्वेस्टमेंट करने से पहले सलाह मशवरा करना बनता है, तो आपके लिए लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन के अंदर छोड़ दिया है। और आज के सवालों का सिलसिला शुरू करते हैं और ये जो सवाल है ये हमने Instagram हैंडल से उठाए हैं। तो पहला सवाल जो है वो परवीन चौधरी भाई ने पूछा है और उन्होंने बोला है कि नमस्कार सर, 2018 ब्रेजा मिल रही इनको वीडीआई ऑटोमेटिक और वो 1.5 लाख चल चुकी है और 7 लाख डिमांड है। तो भाई परवीन जी, मैं आपको सीधी सीधी बात बताऊं, हालांकि मारुति की गाड़ियों का जो है ना वो रीसेल वैल्यू टूटती नहीं है, लेकिन ये गाड़ी उसके बाद भी काफ़ी ओवर प्राइस है, स्पेशली क्योंकि ये 1.5 लाख चल चुकी है। अगर ये गाड़ी चल चुकी होती लगभग 50,000 के आसपास तो फिर भी एक थोड़ा सा बनता था कि हाँ यार इसके ऊपर आप फिर भी जा सकते हो, बढ़िया डील आपको मिल जाती, लेकिन 1.5 लाख चल चुकी है दोस्तों, 7 लाख के अंदर और बहुत सारे ऑप्शन आपको मिल जाएंगे। उन ऑप्शंस के अंदर आपको अच्छी गाड़ियां कौन सी मिल सकती हैं, डब्ल्यू आर वी मिल सकती है, जी हाँ, क्योंकि उतनी तगड़ी रीसेल नहीं है। फोर्ड इको स्पोर्ट आपको बहुत अच्छी कंडीशन के अंदर मिल जाएगी, गाड़ी के अंदर एक फील भी है, मजा भी है और बाद के अंदर सर्विस के अंदर रोना धोना भी नहीं है, क्योंकि काफी कम के अंदर उसकी सर्विसेज वगैरह हो जाती हैं। जिन गाड़ियों की रीसेल तगड़ी है ना वो हमेशा थोड़ी सी ओवर प्राइस्ड ही आपको मिलेंगी, तो इससे बेहतर है कि थोड़ा सा लीग से हट करके आप गाड़ी खरीदें तो ज्यादा वैल्यू फॉर मनी मिलने के चांसेस रहते हैं। अगला सवाल पूछा है मुकुल भाई ने और ये कह रहे हैं कि 2022 की मैन्युफैक्चरिंग कार लेना वर्थ है क्या, और इनको जो है वो वी डब्ल्यू वर्टिस 2022 का बेस मॉडल 11.5 लाख के अंदर मिल रहा है। आई होप आपने ये ऑन रोड बोला होगा, लेकिन ऑन रोड की अगर मैं बात करूं तो इसके ऊपर वैसे भी थोड़ा सा डिस्काउंट है, 30 40 50 हज़ार के आसपास आपको डिस्काउंट मिल जाता है इस गाड़ी के ऊपर। लगभग जो है आपको तेरह पौने तेरह के आसपास ऑन रोड मिल जाती है, तो लगभग एक साल के आसपास आपको सवा लाख डेढ़ लाख के आसपास का फर्क पड़ रहा है। मेरे ख्याल से तो आपको नई वाली गाड़ी के ऊपर ही जाना चाहिए 2023 वेरिएंट के ऊपर, ठीक है, ना कि 2022 के अंदर। या तो आप डिस्काउंट थोड़ा सा और बढ़वाइए, लगभग पचास साठ हज़ार का और डिस्काउंट लीजिए, 11 लाख से नीचे की अगर आपको मिल जाती है तो आप डेफिनेटली उठा सकते हैं उसको। और इसका सीधा से रीजन ये है मेरे भाई कि जब आप उस गाड़ी को निकालोगे ना तो इतने तो वैसे ही टूट जाएंगे, तो फिर क्यों पुराना वेरिएंट लेना। अगला बहुत ही बेहतरीन सवाल जो है वो संजय ने पूछा है। इनका बजट 10 लाख का है और इनकी जो हाइट जो है वो नॉर्मल एवरेज हाइट के लोग ही हैं, 5 से 5.6 के आसपास जो है इनकी फैमिली मेंबर्स की हाइट है। और ये कह रहे हैं कि इनको इकोनॉमिकल और रिलायबल कार जो है ना वो चाहिए और बहुत ज़्यादा जो है ना वो फास्ट जो है ड्राइव नहीं करते हैं ये, और बूट स्पेस 300 प्लस के आसपास होना चाहिए, ग्राउंड क्लियरेंस इनको थोड़ी सी ज़्यादा चाहिए, और फीचर्स जो है ये बेसिक फीचर्स जो जैसे कि इंफोटेनमेंट, ORVM, जो है ना इलेक्ट्रॉनिकली एडजस्टेबल पार्किंग सेंसर जो है ना वो है। और इन्होंने कुछ एक हाँ गाड़ियां भी शॉर्ट लिस्टेड करी है, Maruti Fronx, Brezza LXI, Nexon XM and Hyundai Exter. Exter भी आजकल लोग जो है वो लेना पसंद कर रहे हैं भाई, और क्यों ना हो गाड़ी के अंदर लगभग लगभग सारी चीज़ें प्रैक्टिकली जो है ना जो चीज़ें हैं वो दे चुके हैं, लेकिन उसका सेफ्टी आनी बाकी है। मैं इन चारों पांचों ऑप्शंस के अंदर से आपको बताना चाहूँगा कि देखिए ब्रेजा LXI जो है ना वो ज़्यादा थोड़ा सा वैल्यू फॉर मनी निकल करके आ जाती है। यहाँ पर गाड़ी बाकियों से ऊंची है, बाकियों के बजाय सेगमेंट में थोड़ा सा और ज़्यादा ऊपर है, काफ़ी रिफाइन आपको इंजन मिल जाता है, एवरेज भी बहुत ही अच्छी निकाल देती है। दूसरे नंबर के ऊपर मैं कहूँगा कि फ्रॉन्क्स, फ्रॉन्क्स के अंदर भी आपको काफ़ी कंफर्ट और स्पेस वगैरह काफ़ी अच्छा मिल जाता है, ग्राउंड क्लियरेंस भी डिसेंट मिल जाती है। तीसरे नंबर के ऊपर जो है ना वो अगर आप एक बार बहुत तगड़ी सेफ्टी को ही लेकर के ज़्यादा कंसर्न है तो फिर आप नेक्सोन के ऊपर जा सकते हैं, नहीं तो यहाँ पर आपकी सारी की सारी रिक्वायरमेंट जो है वो Exter भी पूरी कर रही है। और यहाँ पर आपका एस एक्स वेरिएंट जो है वो काफ़ी अच्छा आपको निकल करके एक वैल्यू फॉर मनी जो है ना चीज़ निकल करके आती है, उसमें लगभग लगभग आपके सारे फीचर जो है ना वो कवर हो जाते हैं। तो Exter का एस एक्स वेरिएंट जो है उसके ऊपर भी आप जा सकते हो। नंबर वन के ऊपर है ब्रेजा LXI, दूसरे नंबर के ऊपर एक काइंड ऑफ टाई है, आप फ्रॉन्क्स भी ले सकते हैं या आप Exter भी उठा सकते हैं। ब्रेजा LXI के अंदर आपको सिर्फ इंफोटेनमेंट लगवाना है, बाकी मौज करो। अगेन अगर आप लोगों का क्वेश्चन इसके अंदर नहीं है तो मैं कह रहा हूं कि बार बार नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक है, वहां पर जाकर के सवाल पूछ सकते हैं। अगला बेहतरीन सवाल पूछा है सुमी ने, उनका बजट जो है वो तेरह लाख का है और इन्होंने ऑप्शन चुन रखे हैं होंडा सिटी, वर्टस या फिर नेक्सोन या वेन्यू के ऊपर जाऊं। दोनों ही डिफरेंट कैटेगरीज जो है ना इन्होंने उठा ली। ये कह रहे हैं कि बस थोड़ा बहुत माइलेज भी सही होना चाहिए। देखिए एवरेज सही आपको होंडा सिटी का काफ़ी अच्छा मिलेगा, कंफर्ट वाइज भी बहुत बढ़िया मिलेगा, रोड प्रेजेंस भी आपकी उस गाड़ी की गजब की मिलेगी। लेकिन यहाँ पर दूसरा जैसे आपने ऑप्शन दिया कि नेक्सोन या वेन्यू, तो फिर मुझे लगा कि आप ग्राउंड क्लियरेंस लवर भी हैं भैया यहाँ पर। तो आपको मैं बता दूं कि इस हिसाब से क्यों ना आप होंडा एलिवेट का थोड़ा सा वेट कर लें, क्योंकि वो भी 1.5 इंजन के साथ ही आएगी। हो सकता है कि ठीक एवरेज निकाल दे वो गाड़ी, होंडा सिटी जितनी तो नहीं निकालेगी लेकिन फिर भी डिसेंट तरीके से निकाल सकती है। तो आप एलिवेट भी थोड़ा सा वेट कर लीजिए, दो चार दिन के अंदर ही जो है इसके ऊपर ड्राइव होने वाली है, हम आपको बता देंगे कि कैसी गाड़ी है, क्यों जल्दी मचा रहे हैं, ठीक है। नहीं तो फिर आप होंडा सिटी के ऊपर जा सकते हैं। संतोष भाई, संतोष भाई कह रहे हैं कि डिजायर ZXi प्लस लूं या फ्रॉन्क्स डेल्टा प्लस लूं, which is best to buy. देखिए मैं अगर आपकी जगह होता, इन दोनों गाड़ियों में से अगर चूज करना होता तो मैं एनी डे फ्रॉन्क्स को उठाता। मेरे को डिजायर इतनी कोई खास पसंद नहीं है गाड़ी। दूसरी चीज़ फ्रॉन्क्स के अंदर अच्छी ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाती है, बेहतरीन लुक्स मिलती है, साथ के साथ आपको नेक्सा की सर्विसेज भी मिल जाती हैं। ऐसी कोई भी मेजर चीज़ नहीं है कि आप फ्रॉन्क्स के अंदर जो है डिजायर के बजाय कम आपको मिल रही है, बल्कि मैं तो ये कहूँगा कि यार आपको कुछ ना कुछ चीज़ें एक्स्ट्रा ही मिलती हैं। तो एनी डे जो है फ्रॉन्क्स बेटर है डिज़ायर से, एक फ्रेश लुक के साथ भी है ये गाड़ी, ठीक है, तो फ्रॉन्क्स आपके ऊपर जचेगी। अभिषेक मेरे भाई ने पूछा है, ये कह रहे हैं कि इनका जो बजट है वो आठ लाख का है और ऑन रोड आठ लाख का बजट है और ये कह रहे हैं कि अच्छी गाड़ी जो है ना इनको सजेस्ट कर दो। फिलहाल जो है यार मैं आपको बात बताऊं कि Exter जो है वो थोड़ा सा जो है ना वो डिसेंट तरीके से, मतलब कि सारी सारी चीज़ों को थोड़ा सा टच कर रही है सेफ्टी के अलावा। सेफ्टी को लेकर के हमारा थोड़ा सा मेजर कंसर्न है उस गाड़ी को लेकर के, क्योंकि वो वही प्लेटफॉर्म है जिसके ऊपर आपकी सेंट्रो आती है या जिसके ऊपर आपकी ग्रैंड आई टेन नियोस वगैरह जो है ना ये चीज़ आती हैं। तो उनका कोई विशेष जो है ना वो इतिहास रहा नहीं उन गाड़ियों का। हार्डली मेरे ख्याल से दो स्टार लेकर के आई थी, तो अगर दो स्टार लेकर के आती तो फिर तो मैं आपको रिकमेंड नहीं कर रहा यार ये गाड़ी, लेकिन वो तो भविष्य की बात है, पता नहीं कितने स्टार लेकर के आएगी। हुंडई थोड़ा सा कॉन्फिडेंट है कि अच्छी जो है ना स्टार लेकर के आएगी। तो फिलहाल जो है इनका एस एस ऑप्शनल वेरिएंट के ऊपर आप जा सकते हो, मेरे ख्याल से ऑन रोड जो है ना आपको आठ लाख के आसपास मिल जाएगा। तो एक डिसेंट जो है ना वो चीज़ है, क्योंकि उसके अंदर ग्राउंड क्लियरेंस भी मिल जाती है और ठीक ठाक चल भी लेती है और बिल्कुल फ्रेश जो है ना वो लुक्स के साथ आती है। दूसरी, अगर आपका भी कंसर्न है भैया सेफ भी आपको गाड़ी चाहिए, तो यहाँ पर पंच भी जो है ना एक तगड़ा पंच मारती है। क्यों? क्योंकि वो काफ़ी सेफ गाड़ी है और B S six phase two के अंदर जो पंच है वो चलती भी काफ़ी रिफाइन है। तो इन दोनों गाड़ियों की टेस्ट ड्राइव लीजिए, जो आपको पसंद है उन गाड़ियों को आप उठा सकते हैं। शालू जी कंफ्यूज हो गई हैं और वो ये कह रही हैं कि कंफ्यूज है ब्रेजा वी एक्स आई के अंदर या ग्रैंड विटारा सिग्मा के अंदर। Any day Grand Vitara Sigma के ऊपर मैं कहूंगा कि आपको जाना चाहिए, काफ़ी ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी गाड़ी है, थोड़ी सी ऊंची भी है गाड़ी, दिखाई भी ऊंची देती है, उससे बड़ी भी है गाड़ी, एक सेगमेंट ऊपर भी है गाड़ी, ठीक है, और काफ़ी रिफ्रेशिंग लुक के साथ भी आती है। तो ब्रेजा के मुकाबले तो ग्रैंड विटारा सिग्मा जो है ना वो ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी है। और देखिए लगभग दोनों के अंदर इंजन तो सेम ही है, लेकिन मुझे चलाने में पता नहीं वो क्या चीज़ है, मेरे को विटारा थोड़ी सी बेटर लग रही है, चाहे वो ड्राइविंग डायनेमिक्स के हिसाब से हो, मेरे को थोड़ी सी इक्कीस बेहतर क्विक भी लगी। अब वो पता नहीं क्या चीज़ हो सकती है, वो मेरा जो है ना वो मानना हो सकता है, लेकिन आप बैक टू बैक चलाइए, आपको भी मेरे ख्याल से विटारा ही पसंद आने वाली है। अगला सवाल लेते हैं प्रवेश भाई का। ये कह रहे हैं कि हेलो रोहित भाई कैसे हो? मैं बहुत बढ़िया हूं दोस्त। तो ये कह रहे हैं कि रोहित भाई आप होंडा एलिवेट के लॉन्च पर गए थे तो आपको कैसी लगी गाड़ी, back space, look, road presence, height, width wise वगैरह। मैं वैसे होंडा की मिड साइज एसयूवी का वेट कर रहा था, तो आ गई है भैया, एक परफेक्ट फैमिली गाड़ी लेनी है, ग्रैंड विटारा बुक कर रखी है, बहुत ही नज़दीक हैं आप, ठीक है। मैं आपको बताता हूं कि कैसे बहुत अच्छी आपने गाड़ी बुक कर रखी है और एलिवेट का दो चार दिन के अंदर हम लोगों का वीडियो आने वाला है। अभी ड्राइव होने वाली है, दो तीन दिन के बाद हम लोग ड्राइव करेंगे, उसके बाद आपको तगड़े तरीके से बता पाएंगे। देखिए लुक वाइज जो है वो गाड़ी डिसेंट लग रही है, कोई बुरी गाड़ी नहीं लग रही, अच्छी लग रही है। और अगर इस गाड़ी का रिस्पॉन्स अच्छा आया ना, चली अच्छी बढ़िया चली, तो ये गाड़ी बिकेगी भी, क्योंकि होंडा काफ़ी रिलायबल गाड़ियाँ बनाती है। तो उस हिसाब से जो है लोग वेट भी कर रहे हैं एलिवेट का। और हो सकता है कि इस गाड़ी के बाद में होंडा की जो है ना वो चल पड़े ना हो, ठीक है। हिसाब किताब इस तरीके से देखिएगा। अगर इसमें थोड़ी सी भी गड़बड़ आई गाड़ी के अंदर तो ग्रैंड विटारा तो है ही, डेफिनेटली आप जाकर के उठा लीजिए। काफ़ी अच्छी, मैं कहूँगा कि परफेक्ट फैमिली कार के तौर पर आप इसको चूज कर सकते हैं। ग्रैंड विटारा को बुक करके रखिए, मैं तो कहता हूँ दोनों गाड़ी बुक करके रखिए, अगर वो ज़्यादा अच्छी लगी तो वो ले लीजिए, नहीं तो वो वेट का सामना ना करना पड़े ना। अगला सवाल पूछा ट्रैवल विद राजस्थानी ने, और इनका कहना है कि 80 से 90% हाईवे का एक दो बार ही रन होगा, और ये राजस्थान के रोडों की बात कर रहे हैं। और दूसरा ये कह रहे हैं कि इनके पास दूसरे स्टफ के लिए स्कॉर्पियो है, तो अब ये स्विफ्ट और फ्रॉन्क्स में से कंफ्यूज हैं कि कौन सी गाड़ी लें। देखिए, जब मैंने स्विफ्ट क्या कहते हैं कि डिज़ायर की बजाय भी बोला कि फ्रॉन्क्स लीजिए, तो डेफिनेटली इस स्विफ्ट की बजाय तो फ्रॉन्क्स लेनी ही लेनी ज़्यादा बनती भी है, ज़्यादा बढ़िया लगेगी भी, रिफ्रेशिंग लुक के साथ भी आती है, थोड़ी ऊंची ग्राउंड क्लियरेंस के साथ भी आती है, थोड़ी प्रैक्टिकल भी ज़्यादा हो जाती है। मैं कहता हूं कि फिर भी अगर आपको मेनली मेनली हाईवे के ऊपर ही ड्राइव ज़्यादा करनी है तो थोड़ा सा सेफ ऑप्शन की तरफ भी आप जा सकते हैं। वैसे ब्रेजा को भी चूज़ कर सकते हैं, वैसे फ्रॉन्क्स के अंदर कोई बुराई नहीं है अगर स्विफ्ट से ही कंपेयर किया जाए तो, ठीक है। तो इन दोनों में से डेफिनेटली फ्रॉन्क्स। मोहम्मद आतिफ भाई पूछ रहे हैं, ये कह रहे हैं कि काफ़ी लंबे टाइम से सब्सक्राइबर है, थैंक यू सो मच भाई। ये कह रहे हैं कि इनको इको बूस्ट मिल रहा है, मतलब कि इको स्पोर्ट के अंदर वन लीटर वाला जो इको बूस्ट इंजन आता था वो मिल रहा है चार लाख के अंदर 2015 मॉडल, ठीक है, इको बूस्ट इंजन। देखिए अब रिपेयर वगैरह के अंदर आपने सही सुना है कि देखिए बाहर तो इसके कोई भी जो है ना वो रिपेयर वगैरह करने वाले बैठे नहीं है, और हो सकता है कि आपको यहाँ फोर्ड के अंदर भी थोड़ा सा टाइम के बाद ही इसके पार्ट्स वार्ट्स जो है ना वो थोड़ा सा मिलने के अंदर थोड़ी सी असुविधा हो। मैं कहता हूँ कि क्यों पंगे ले रहे हो यार, अगर आपको पेट्रोल गाड़ी लेनी है तो नॉर्मल वाली ले लो यार, इको स्पोर्ट इको बूस्ट के चक्कर में क्यों पड़े हुए, छोड़ो, इतना भी बहुत भयंकर वाला हिसाब किताब नहीं था उसका, ठीक है। तो उसकी बजाय आप नॉर्मल इको स्पोर्ट पेट्रोल के ऊपर भी जा सकते हैं, आपको वो भी सस्ती मिल जाती हैं, ठीक है। इसकी बजाय तो मैं तो मना ही करूंगा आपको। आकाश भाई का सवाल है, ये कह रहे हैं कि यार अस्सी हज़ार किलोमीटर चली हुई इनको एक स्विफ्ट मिल रही है डीजल 2018 चार लाख अस्सी हज़ार के अंदर, और दूसरी एक और गाड़ी मिल रही है काइगर मिल रही है 2022 मॉडल मिल रहा है, सिर्फ चौदह हज़ार चली है, वो मिल रही है इनको पाँच लाख के अंदर। दोनों में से कौन सी लें? अगर देखिए काइगर मैं तो उसको नई को भी सजेस्ट ज़्यादा नहीं करता हूँ, यूज्ड के अंदर तो मैं आपको कैसे करूँ, लेकिन हाँ ये भी डेफिनेटली बात है कि स्विफ्ट आपको थोड़ी सी महंगी मिल रही है भाई, थोड़ा सा सस्ता करवाने की कोशिश करो, स्विफ्ट के ऊपर जाले जाओ तो वो ज़्यादा बेहतर है। काफ़ी पंची इंजन जो था ना वो स्विफ्ट के अंदर परफॉर्म करता था, ये डीजल वाला आपको पता ही होगा, ठीक है। इसके ठीक उल्टा काइगर के अंदर अगर आप बैक गियर भी लगा कर कहीं पे चढ़ाने की कोशिश करोगे ना, बहुत जो काइगर के ओनर है या मैग्नाइट के ओनर है ना, उनको पता है कि मैं क्या बोल रहा हूँ, ठीक है।
तो किसी ने ऐसे ही नहीं निकाली होगी इस गाड़ी को, थोड़ा सा मतलब कि मज़ा नहीं आया होगा, इसलिए मज़ा नहीं आएगा आपको काइगर में, सिंपल सी बात। अगर मज़ा लेना है तो स्विफ्ट डीजल जो है आपको मज़ा दे देगी, ठीक है। थोड़ा सा और सस्ता करवाने की कोशिश करो उसको, हो सकता है कि आपको ठीक प्राइस के अंदर मिल भी जाए। इन दोनों गाड़ियों में से डेफिनेटली मैं स्विफ्ट डीजल की बात करूंगा। वैसे मॉडल के हिसाब से ये काफ़ी नई आपको गाड़ी मिल रही थी, लेकिन उसके बाद भी देख रहे हो कि गाड़ी का इंजन यार कोई खास मज़ेदार नहीं है, तो आपको नहीं लेनी चाहिए। तो ये थे दोस्तों आप सब लोगों के सवाल। उम्मीद करता हूं कि आप लोगों का कंफ्यूजन दूर हुआ होगा। बहुत सारे लोगों का ऐसा हो सकता है कि ना भी हुआ हो, उनकी सिचुएशन अलग हो, उनके मतलब कि बजट अलग हो, गाड़ियां अलग चूज कर रखी हो उन लोगों ने, या हम उनको अलग ही रिकमेंड करें। तो नीचे जो डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक दे रखा है, ज़्यादा से ज़्यादा आप वहां पर जाकर के पूछिए, चौबीस घंटे के अंदर आपको वहां पर जवाब मिल जाएगा आपकी परिस्थिति को समझने के बाद में। ओके, तो समझदारी तो उसी में होगी। बाकी मिलते हैं ऐसे किसी नेक्स्ट वीडियो के अंदर इसी मैसेज के साथ कि अगर आप फोर व्हीलर चलाते हैं तो सीट बेल्ट जरूर डालिएगा, टू व्हीलर अगर चलाते हैं तो हेलमेट जरूर पहनना। जय हिंद, जय भारत।